बारह सबसे उप्योगी और अक्सर उप्योग के जाने वाले डॉस कमांड की लिस्ट एक पिंग ट्राबल चूट नेटवर्क इंटरनेट कनेक्शन इशूस यदि आप किसी वेबसाइट या अन्य नेटवर्क कनेक्शन से जुड़ी समस्याओं का अनुभव कर रहे हैं तो व के लिए उप्योग कर सकते हैं सबसे पहले अगर आप नेटवर्किंग के प्रोब्लम का सामना कर रहें और आपका केंप्योगी और experiments में अन्य computer से यदि आप internet connectivity में issues का सामना कर रहे हैं या आप कुछ website open करने में असमर्थ हैं तो आप उस website को भी पिंग कर सकते हैं example.pingyoutube.com To ipconfig quickly find your IP address आप क्या करेंगे जब आपको अपने PC के IP address को देखना है इसके लिए control panel या network places में जाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसके लिए ज्यादा समय लगता है बस अपने command prompt में ipconfig type करें और enter करें अब आप अपने PC का IP address देख सकते हैं ipconfig से connect कई command भी हैं जैसे यदि आपको internet से connect होने में problem आ रहा है तो अपने IP address को renew करने के लिए नीचे दिये गए तीनों command का उप्योग करें यह problem को solve कर सकता है ipconfig flushedins यह command आपके system में dns domain name system record को remove करता है ipconfig release यह आपके system को assign IP address को release यह remove करता है ipconfig renewant में इस command से आपके PC को एक नए IP address मिल जाएगा 3.SFC scan out scan system files for problems यदि आपके windows PC के operating system में कुछ problem आ रहे हैं तो यह शायद system file के missing होने या कर्प्ट होने के कारण हो सकता है ऐसे समय अपने system files को check करने और इसके problem को fix करने के लिए SFC scan out command का उप्योग करें लेकिन याद रखे कि इस command को run करने के लिए आपको command prompt window को run as administrator से run करना होगा याद रखे कि आपकी system file को check करने और fix करने के लिए लंबा समय लगेगा याद 4. CHKDSK Check Disk Drives for Errors CHKDSK का मतलब है Check Disk ये आपके Disk Drive को चेक करता है और एरा की जांच करता है उदाहरण के लिए यदि आपको अपने D Drive को एरा के लिए चेक करना हैं तो CHKDSKD आप अपने Affected Disk Drive को रुपे अभी कर सकते हैं इसके लिए आपको इस कमांड का उप्योग करना होगा CHKDSKDF लेकिन इसके लिए आपको अपने कमांड प्रॉंप्ट विंडो को रॉन आज आद्मिनिस्ट्रेटर से रंग करना होगा 5. TraceRT Trace the path of packets to a particular server of a website और IP TraceRT कमांड एक packet के लिए एक destination तक पहुचने वाले मार्ग का पता लगाता है और उस रास्ते पर प्रती एक हॉप के बारे मैं आपको जानकारी दिखाता है यह कमांड एक website या IP के किसी विशिष्ट server पर packet के मार्ग का पता लगाएगा syntax stacker type address stacker domain name उदारन के लिए यदि आप traceRT youtube.com run करते हैं तो आपको packet प्रती एक सवा तक पहुचने के अपने रास्ते पर किस note के साथ interact होता है यह दिखाई देगा यदि आपको किसी website से connect होने में समस्याएं आ रही है तो traceRT आपको बता सकता है की समस्या कहां हो रही है 6. Let's Start List Network Connections and Potses Command का उपयोग आपका computer अनि computer हो या network devices के साथ कैसे communicate कर रहा है इस बारे में बहुत details information display करने के लिए किया जाता है विशेश रूप से netstat कमांड आपको network connection overall और protocol specific networking statistics के बारे मैं जानकारी दिखा सकता है इसके साथ ही यह और भी बहुत कुछ बताता है जो सभी कुछ networking problem को solve करने मैं मदद कर सकते हैं यह network से connect सभी devices की list display करता है और साथ में active connection और open port भी netstat के सबसे दिल्चस्प दारनों में से एक है netstat and जो आपके computer पर सभी open network connection की एक list display करता हैं जिसके साथ ही display करता हैं कि वे कौन से port का उप्योग कर रहे हैं और वे किस IP address से connect हैं 7. system info, display information about your system क्या आपको अपने PC के hardware के बारे में details जानना है तो command prompt में system info command type करें अब आपके सामाने आपके PC में कौन सा process से लगा है RAM कितीनी हैं BIOS का version कौन सा है आदी जानकारी आ जाएगी 8. task kill terminates ए रानिंग प्रोसेस की task kill का मन्डरान रहे हो रही किसी भी process को के लिए terminates करने के लिए इस्तमाल किया जाता है यह बहुत उप्योगी है जब कोई program fridge हो जाता है या वह respond नहीं करता ऐसे समय इस command से उस program को force close किया जा सकता है हम में से अधिकान shooters काम के लिए task manager का उप्योग करते हैं लेकिन यदि task manager से भी कोई process close नहीं हो रही है तो इस command का उप्योग करें इस command से आप एक साथ का ए प्रोसे से इसको kill कर सकते हैं उदाहरण यदि आपका firefox response नहीं कर रहा है तब उसे force close करनी के लिए इस command का उप्योग करें task kill if iam firefox.exe command में if option ip को force stop करता है और iam option firefox.exe program को search करता है 9. shutdown set time to self shutdown और restart PC जब आपके PC पर कुछ process चल रही है या वह update हो रहा है और ऐसे समय आपको बाहर जाना है तो आप इस command से अपने PC को automatic shutdown कर सकते हैं shutdown command से आप अपने PC को restart यह shutdown करने के लिए timer लगा सकते हैं उदाहरन के लिए यदि आपको एक घंटे के बाद PC को shutdown करना है तो यह command टाइप करें shutdown SD 3600 1 गंटे के बाद restart करने के लिए shutdown RT 3600 10. clean your computer शायद यह आपके computer में जमा हुए junk file को साफ करने का सबसे आसान तरीका है बस command prompt में clean your type करें और यह disk cleaner putility को open करता है 11fsmgmt.msc manage share folders quickly इस command का उपयोग करके सभी share किये गए folder और device का track रख सकते हैं आप यहाँ से आसानी से अपने computer पर sharing को control कर सकते हैं 12man432 see your computer's complete system info आपके computer system की पूरी जानकारी देखने का यह सबसे आसान तरीका यहां आप अपने computer के hardware और software बारे में जान सकते हैं अपके बाहां, आपके झाल झाल